Everyone, welcome back to colourful Threadz. So friends, इतनी सारी ऊन देख के आप सोच रहे होंगे कि आज मैं क्या बनाने जा रही हूँ। आज मैं इन चार कलर से बहुत ही खूबसूरत सा एक table mat आपको बनाना सिखाऊंगी, टिक्कियों वाला, जिसमें अलग अलग पैचेस लगे होते हैं। तो पैचेस कैसे बनाने हैं, उन्हें कैसे ऐड करना है, ये मैं आपको बताऊंगी। प्लस इससे पूरा table cover भी आपको देखने को मिलेगा मेरे वीडियोज़ में, तो बने रहिएगा मेरे साथ। तो चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं आज का अपना ये वीडियो। वीडियो अगर थोड़ा भी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा पैटर्न है, आपके पास भी ऊन ज़रूर बची होगी, सर्दियाँ ख़त्म हो गई हैं तो जो भी ऊन बची है उन्हें मिला के एक बहुत ही खूबसूरत सा table cover आप तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी इसके बीच का फ्लावर कैसे बनाना है और फ्लावर को फिर बताऊंगी कि ऐड कैसे करना है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे वीडियोस पर नए हैं और आपने वीडियोस को अभी तक सॉरी मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और आने वाले bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं जो भी वीडियोस अपलोड करूं उसकी notification आपको सबसे पहले मिल सके। तो यहाँ मैंने सॉरी यहाँ मैंने एक मैजिक लूप बनाया है और मैजिक लूप बनाने के बाद इसमें पहले तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन। सेम इसी होल से डालेंगे लूप से और एक डबल क्रोशिया सेम इसी जगह से फिर से डालेंगे और दो डबल क्रोशिया। तो तीन चेन जो है वो हमारी पहली डबल क्रोशिया हो गई। उसके बाद हमने दो डबल क्रोशिया और बनाई है, तो टोटल तीन डबल क्रोशिया बना के रेडी की है। एक दो तीन, तीन चेन सेम इसी लूप से फिर से डालना है और यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया बना लेनी है। एक दो तीन, अगेन तीन चेन सेम लूप से फिर से डालेंगे और तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो टोटल आठ बार आपको ऐसे ही करके रेडी करना है। तीन डबल क्रोशिया और तीन चेन टोटल आठ बार मीन्स एट टाइम्स बना के रेडी करनी है सेम लूप से ही। एक बार हो गया, दो बार हो गया, ये तीसरी बार, फिर से तीन चेन बनाएंगे और फिर से तीन डबल क्रोशिया। तो पूरे में आठ बार ऐसे ही बना के रेडी करेंगे। तो ये देखिए टोटल आठ बार, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ बार हमने मैंने ऐसे ही बना के रेडी कर लिया है। और अब इसे ये वाला जो थ्रेड का कोना है इसे खींच लेंगे पूरा, जितना टाइट खींच सकते हैं उतना टाइट इसे खींच लें और एंड में तीन चेन बनाएंगे और तीन चेन बना के जो सबसे स्टार्टिंग में हमने तीन चेन बनाई है उसमें थर्ड नंबर वाली जो चेन है इसमें अपने वर्क को स्लिप स्टिच से ऐड कर देना है। एक चेन बनाएंगे और धागे को यहीं से कट कर लेंगे।
इसे टाइट कर लेना है और पीछे से थ्रेड को अंदर आपको फंसा देना है ताकि ये खुले ना। इस वाले थ्रेड को भी फंसा देंगे और ये जो मैजिक लूप वाला थ्रेड है इसे भी फंसा देंगे थोड़ा सा।
ओके।
और अब इसमें जो तीन चेन वाला स्पेस है यहाँ पे मैं ऐड करूँगी इसमें वाइट कलर का थ्रेड। जो तीन चेन का स्पेस है उसी में ऐड करना है, किसी भी जगह पे आप ऐड कर लें, किसी भी तीन चेन के स्पेस पे। और अब यहाँ बना लेनी है तीन चेन, एक दो, और ये जो इसका कोना है ये मैं इसमें इस तरह से फंसा देती हूँ ताकि गांठ खुले ना। तीन हो गया है और अब इसी स्पेस पे हमें दो तीन और डबल क्रोशिया बनानी है, टोटल चार बनानी है। तीन चेन हमारी पहली हो गई, दूसरी बना ली, ये हो गई तीसरी और ये हो गई चौथी। तो टोटल चार डबल क्रोशिया बनानी है, बीच में सिर्फ एक चेन का स्पेस देना है। नेक्स्ट जो तीन चेन का स्पेस है इसमें आ जाएंगे और चार डबल क्रोशिया इसमें बनाएंगे। एक दो तीन और चार, फिर से एक चेन, नेक्स्ट तीन चेन के स्पेस पे चार डबल क्रोशिया। तो सेम प्रोसेस को ही कंटिन्यू करना है। टोटल आठ बार तीन चेन का स्पेस बना हुआ है, पूरे में ऐसे ही चार डबल क्रोशिया और बीच में एक चेन का स्पेस देते हुए एंड पे आ जाना में एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ बार बन के रेडी हो गया है। वर्क के एंड में एक चेन बनाएंगे और यहाँ जो थर्ड नंबर वाली चेन है इसमें अपने वर्क को ऐड कर लेना है। एक चेन और धागे को यहीं से कट कर लेंगे। और अब यहाँ पे जो चेन का स्पेस है यहाँ पे इसमें हमें दूसरा धागा ऐड करना है और यहाँ मैं पिंक कलर का धागा ऐड कर रही हूँ। तो आप जिस कलर का भी धागा ऐड करना चाहते हैं ऐड कर लें, जिस भी कलर कॉम्बिनेशन में बनाना है आपको बनाइए, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और प्यारा सा लुक देता है ये पैटर्न। और इससे जो table cover है वो आपको बनाने में बोर भी नहीं लगेगा फ्रेंड्स, क्योंकि ये टिक्कियों वाले जो टेबल कवर्स होते हैं उनको बनाना थोड़ा इजी होता है, जल्दी बन के रेडी होता है और बहुत ज़्यादा इसमें टाइम नहीं लगता है। तो यहाँ पे पहले मैंने तीन चेन बनाई है और अब इसी सेम स्पेस से एक और दो, ओके, एक दो तीन डबल क्रोशिया हो गई, एक दो तीन चार पाँच, बीच में पाँच चेन का स्पेस दिया है, सेम इसी जगह से फिर से डालना है और तीन डबल क्रोशिया बना लेनी है। एक दो और तीन। तो ये हमारा हो गया हमारी पहले टिक्की का पहला कॉर्नर। ओके, इस तरह से कॉर्नर बनेगा। टोटल चार कॉर्नर बनाने हैं हमें। अब यहाँ पे एक, दो और तीन, तीन चेन बना के जो नेक्स्ट वाला चेन स्पेस है, एक चेन का स्पेस है, यहाँ पे अपने वर्क को सिंगल क्रोशा से ऐड कर देंगे। फिर से तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और तीन, और जो ये है एक चेन का स्पेस जस्ट इसके बाद वाला, इसमें बनाएंगे दूसरा कॉर्नर, मीन्स तीन डबल क्रोशिया, पांच चेन और तीन डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चेन और सेम स्पेस से एक, दो और तीन डबल क्रोशिया। ओके, इस तरह से पहला कॉर्नर ये हुआ, दूसरा कॉर्नर ये हो गया, बीच में हमने वर्क को ऐड किया। फिर से तीन चेन, नेक्स्ट वाले चेन स्पेस में सिंगल क्रोशिया से ऐड करेंगे। अगेन एक, दो, तीन, तीन चेन, इसके बाद वाले चेन स्पेस में कॉर्नर बनाएंगे, तीन डबल क्रोशिया, पांच चेन और तीन डबल क्रोशिया। ओके, तीन कॉर्नर हो गया, एक, दो, तीन, एक बचा है। फिर से तीन चेन, नेक्स्ट वाले में सिंगल क्रोशिया से ऐड करेंगे, एक, दो, तीन, तीन चेन और अब बनाएंगे चौथा कॉर्नर। और कॉर्नर बनाने के लिए तीन डबल क्रोशिया, पांच चेन और तीन डबल क्रोशिया। तो चारों कॉर्नर रेडी है, वन, टू, थ्री और फोर। और अब यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन चेन बना के जो ये नेक्स्ट वाला बचा हुआ है इसमें बनाएंगे एक सिंगल क्रोशिया से ऐड करेंगे, फिर से तीन चेन और जहाँ से स्टार्ट किया है अपने वर्क को उसमें जो थर्ड नंबर वाली चेन है इसमें अपने वर्क को हमें ऐड कर देना है। एक चेन बनाएंगे और धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए कितना खूबसूरत और प्यारा सा लग रहा है और कितनी जल्दी बन के रेडी हो गया है ये। तो इसी तरह से फ्रेंड्स आपको कई बीच के फ्लावर्स बना लेने हैं।
जैसे यहाँ देखिएगा, यहाँ मैंने दो कलर को यूज़ करके कई थोड़े फ्लावर्स बना के रेडी कर लिए हैं। और अब इतना इतना आपको जितना भी बड़ा बनाना है, जितनी भी टिक्कियाँ एक रो में लगानी है, उस हिसाब से आप इसे बना लें। यहाँ मैं अल्टरनेटिव लगाऊंगी, एक बार येलो, फिर एक बार फिरोज़ी, फिर येलो और फिर फिरोज़ी, और एक रो में मैं टोटल पाँच लगाने वाली हूँ। तो आप एक रो में कितनी लगाएंगे और आपको कितनी रोज़ बना के रेडी करनी है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं एक रो में पाँच बनाऊंगी तो और ऊपर की तरफ भी मैं पाँच बनाऊंगी, पूरा चौकोर table cover बनाने वाली हूँ। तो इस तरह से मैंने कई इसमें फ्लावर बना के रेडी कर लिए हैं। अब एक फ्लावर को दूसरे फ्लावर में रेडी ऐड कैसे करना है तो ये चलिए सीख लेते हैं। एक मैंने पूरा बना के रेडी कर लिया है। अब इसके बाद मैं येलो यूज़ करूँगी और इसमें जो पिंक वाला पार्ट बनाया है मैंने उसे हमें बनाना है और इसे ऐड करना है। तो यहाँ पे इसमें सेम वैसे ही धागे को पहले ऐड करेंगे। ओके, और ऐड करके यहाँ पे देखिएगा एक कॉर्नर, दो कॉर्नर और तीसरे वाले कॉर्नर का आधा, मीन्स सिर्फ तीन डबल क्रोशिया तक हमें बना के रेडी कर लेना है। पहला, दूसरा और आधा मीन्स टू एंड हाफ, ढाई कॉर्नर बना के हमें रेडी कर लेने हैं। तो मैं ये, ये और ये आधा कॉर्नर पहले बना के रेडी कर लेती हूँ। तो ये देखिएगा इस तरह से मैंने पहला कॉर्नर बनाया, दूसरा कॉर्नर, बीच में वैसे ही तीन चेन जैसे सेम ऐसे बनाया था इसे बनाया था, सेम वैसे ही आपको इसमें भी बनाना है। पहला, दूसरा और तीसरा वाला कॉर्नर मैंने हाफ ही बनाया है। और अब इसमें इस वाले पहली वाली टिक्की को ऐड करूँगी, एक, दो, ओके, हाँ, दो चेन बनाना है तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद, और इसे इस तरह से लेना है। इसके किसी भी एक कॉर्नर पे यहाँ से इस तरह से डबल क्रॉस क्रोशिया को डालेंगे और सिंगल क्रोशिया से इसे इसमें ऐड कर देंगे। एक, दो, दो चेन बनाएंगे और अब इस कॉर्नर में अभी तीन डबल क्रोशिया बची हुई है तो इसकी तीन डबल क्रोशिया बना के रेडी करेंगे। एक, दो, तीन। कॉर्नर बनाने के बाद तीन चेन बनाते हैं तो तीन चेन ना बना के सिर्फ एक चेन बनाएंगे और इसे देखिए सीधा करेंगे। और जहाँ भी ये देख इसके इस कॉर्नर के बाद ये वाला स्पेस है इसका तीन चेन वाला जो पूरा बना हुआ है, अपने वर्क को ऐसे ही रखें। सीधा पार्ट इधर होगा, इधर होगा और दोनों जो ये उल्टे वाले पार्ट हैं ये आपस में इस तरह से चिपके रहेंगे। एक चेन बना के इसी तीन चेन वाला जो स्पेस है इसमें डालेंगे और इसे ऐड कर देंगे सिंगल क्रोशिया से। फिर से एक चेन और अब ये जो येलो वाला पार्ट है जो बना रही हूँ उसके नेक्स्ट वाले चेन स्पेस में डालेंगे और यहाँ पे सिंगल क्रोशा से इसे ऐड कर देंगे। तो ये देखिएगा जैसे इसका तीन चेन वाला पार्ट बना है, कॉर्नर बनने के बाद तीन चेन वाला पार्ट इसमें बना है, वैसे ही कॉर्नर बनने के बाद तीन चेन वाला पार्ट इसमें भी बन गया है। अगेन एक चेन बनाएंगे, फिर से दोनों टिक्कियों को आपस में ऐड करेंगे। इधर वाले तीन चेन पार्ट में ऐड हो चुका है, अब ये तीन चेन वाला स्पेस है तो इसमें डालेंगे एक चेन बना के और दूसरी वाली चेन जो बनती है उसमें हमें ऐड कर लेना है। फिर से एक चेन और इसके बाद वाला जो आ, स्पेस है हमारे फ्लावर का उसमें हमें बना लेना है कॉर्नर, एक, दो और तीन, तीन डबल क्रोशा बना ली। एक कॉर्नर ऐड हो गया है, दूसरा कॉर्नर ऐड करना है तो इसके लिए एक, दो कॉर्नर में पांच चेन बनती है तो दो चेन बनाएंगे। तीसरी चेन से इसे सिंपल है, इन दोनों पार्ट को सिर्फ आपको एक दूसरे को जोड़ना है। कॉर्नर वाला जो पांच चेन का स्पेस है इसमें क्रोशा को डालना है और इसे इससे निकाल के सिंगल क्रोशा एक बना लेनी है। तो ये हमारी हो गई तीसरी चेन, चौथी और पांचवी। इस तरह से पांच चेन भी बनके रेडी हो जाती है। सेम इसी जगह से डालेंगे, जो तीन डबल क्रोशा बची हुई है उसे बना के रेडी करेंगे। तो बहुत ही इजी भी है ये आ, आ, ऐड करने में और इंटरेस्टिंग भी लगता है। फिर से तीन चेन बनाएंगे, नेक्स्ट वाला जो चेन स्पेस है इसमें सिंगल क्रोशा से ऐड कर देंगे। एक, दो, तीन, तीन चेन बना के अब यहाँ जो तीन चेन है इसमें थर्ड नंबर वाली चेन से अपने वर्क को ऐड कर देंगे। एक चेन और धागे को हमें यहीं से कट कर लेना है। तो ये देखिए, देख रहे हैं कितनी आसानी से और इजीली ये ऐड हो गया है और देखने में कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। तो इस तरह से आप कई कलर का ये जो बीच वाला पार्ट है फ्रेंड्स, इसमें आप कई कलर यूज़ कर सकते हैं। मैंने सिर्फ दो कलर यूज़ किया है, आप चाहें तो हर फ्लावर को अलग कलर भी बना सकते हैं। और इसमें आ, किसी भी तरीके से आ, इसे बना के किसी भी कलर में लगा के बेस कलर जो भी आपको बना जिससे जोड़ना है वो बेस कलर ऐसा होना चाहिए जो सब में ऐड कर रहे। बीच वाले पार्ट में ये जो सेकंड वाली रो मैंने बनाई है राउंड, इसमें वाइट ही यूज़ करें तो वाइट के साथ सारा कलर अच्छा लगता है और उसके बाद आप जो जिस कलर से भी ऐड करेंगे वो भी वाइट में खिलेगा। तो यहाँ मैं एक रो में पांच ऐड करूँगी तो मैं पूरे पांचों ऐड कर लेती हूँ, फिर आपको बताती हूँ सेकंड रो को किस तरीके से ऐड करना है।
ऐड आपको सेम वैसे ही करना है जैसे मैंने इसमें इसको ऐड किया है, सेम वैसे ही आप इसके बाद वाला भी ऐड करेंगे। ढाई कॉर्नर बना लेंगे, एक, दो और ढाई, और उसके बाद फिर दो चेन बना के इसमें जैसे मैंने यहाँ ऐड किया है सेम वैसे ही ऐड होगा। फिर से तीन चेन वाले स्पेस में ऐड होगा, अगेन तीन चेन वाले स्पेस में ऐड होगा, फिर कॉर्नर ऐड होगा। तो एक के बाद एक सब ऐसे ही ऐड होते जाएंगे। तो मैं पांचों ऐड कर लेती हूँ, फिर इसके नीचे वाला बताती हूँ।
यहाँ मैंने
सेम पैटर्न को रिपीट करते हुए one two three four five पूरे पांच इसमें एक रो में टिक्कियाँ बना के रेडी कर ली हैं। अब दूसरे रो की टिक्की को ऐड करेंगे तो सेम देखिएगा मैंने वैसे ही ढाई, एक, दो और ढाई इसमें कॉर्नर बना के रेडी कर लिया है। यहाँ मेरे पास येलो है तो इसके जस्ट नीचे मैं फिरोज़ी लगाऊंगी। सेम इसे भी वैसे ही करेंगे, दो चेन बनाएंगे और इसका ये वाला कॉर्नर जो है, ओके, अब यहाँ इसके नीचे वाले दूसरी रो में ऐड करना है तो ये और ये कॉर्नर ऐड करना है, तो इस कॉर्नर को उठाएंगे और इसमें इसे ऐड कर देंगे। ओके, दोनों को इस तरह से पकड़े रहेंगे ताकि आपको तीन चेन वाले हिस्से में कहीं भी बनाने में दिक्कत ना हो। फिर से दो चेन बनाई है और दो चेन बना के जो बाकी का कॉर्नर है उसे बना के रेडी करेंगे। एक, दो और तीन। उसके बाद फिर से एक चेन, तो सेम वैसे ही ऐड करना है जैसे अभी तक ऐड किया है, एक चेन बना के। अब इसका ये देखिए ये है हमारा रो, इसके नीचे यहाँ पे ऐड करना है तो ये है इसकी तीन चेन की स्पेस, इसे लेंगे और इस तीन चेन के स्पेस में एक चेन बनाने के बाद इसे सिंगल क्रोशा से ऐड करेंगे। फिर से एक चेन बनाएंगे और इसके इस वाली में जो ये वाला स्पेस है इसमें सिंगल क्रोशा बना लेंगे। ओके, फिर से एक चेन बनाएंगे, इसकी दूसरी वाली जो तीन चेन की स्पेस है, एक तीन चेन का स्पेस है, फिर सिंगल क्रोशा है, फिर तीन चेन है, तो जो दूसरा वाला तीन चेन का स्पेस है इसमें डालेंगे, ऐड करेंगे, एक चेन बनाएंगे और इसके बाद अब बना लेना है हमें कॉर्नर। एक कॉर्नर ऐड हो गया है, दूसरा कॉर्नर हमें ऐड करना है, तो पहले तीन डबल क्रोशिया, एक, दो, दो चेन बनाएंगे और अब इसमें देखिएगा ऐड करने समय यहाँ पे हल्का सा सिंगल क्रोशिया वाला पार्ट आपको दिख रहा होगा। ठीक है, जब हमने इन दोनों को ऐड किया है सिंगल क्रोशिया से तो ये है सिंगल क्रोशिया वाला पार्ट, इसी सिंगल क्रोशिया वाले पार्ट में आपको डालना है और यहाँ पे इसे भी सिंगल क्रोशिया से ही ऐड कर लेना है। एक और दो, बाकी की दो चेन बनाएंगे और इसमें जो हमारा कॉर्नर बन बचा हुआ है उस कॉर्नर को बना लेंगे। एक, दो, तीन, एक दो तीन, तीन चेन बना के इसके बाद वाले में सिंगल क्रोशा से ऐड करेंगे, तीन चेन और थर्ड नंबर वाली चेन में वर्क को ऐड करके एक चेन बनाएंगे और धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमने ऐड किया है सिंगल क्रोशिया पे और अब इसका जो लुक है वो कितना ज़्यादा अच्छा आ रहा है। तो अब हमें ऐड करना है फ्रेंड्स इसके बाद वाली टिक्की, जिसे हमें एल शेप में ऐड करना है। इस कॉर्नर पे भी ऐड करना है, इस कॉर्नर पे भी ऐड करना है और इस कॉर्नर पे भी ऐड करना है। तो अभी तक हम एक, दो और ढाई पैटर्न को बना रहे थे कॉर्नर को, अब सिर्फ एक और आधा डेढ़ पैटर्न बना के पहले रेडी करेंगे। इसके नीचे मैं लगाऊंगी येलो। तो ये देखिए एक कॉर्नर पूरा बना लिया, इसके बाद आधा बनाया और अब हमें इसे ऐड करना है एल शेप में। यहाँ से स्टार्ट करेंगे, पहले इसे ऐड करेंगे, फिर इसे ऐड करेंगे, फिर इसे ऐड करेंगे। तो सेम वैसे ही एक और दो, दो चेन बना के इस वाले कॉर्नर को लेंगे और इसमें हमें सिंगल क्रोशिया से ऐड कर देना है। एक दो, दो चेन बना के अगेन यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया, दो तीन, एक चेन, इसे इस तरह से जोड़िए। इसका जो तीन चेन वाला, फर्स्ट तीन चेन वाला हिस्सा है, इसमें वर्क को ऐड करेंगे सिंगल क्रोशिया से, फिर से एक चेन बनाएंगे, नेक्स्ट वाले में सिंगल क्रोशिया से ऐड कर देंगे। अगेन एक चेन, दूसरे वाले पैटर्न को लेंगे, इसका जो नेक्स्ट तीन चेन का हिस्सा है इसमें डालेंगे, इसे ऐड कर देंगे, फिर से एक चेन बनाएंगे, दूसरा जो कॉर्नर है उसमें बना लेंगे एक, दो और तीन डबल क्रोशिया, एक दो, दो चेन बनाएंगे। और अब फिर से देखिएगा ये वाला हिस्सा ऐड हो चुका है, तीन तीन चेन वाला ऐड हो चुका है। और अब ये जो बीच वाला पार्ट है इसे ऐड करना है। तो सेम वैसे ही जो सिंगल क्रोशिया वाला पार्ट है इसमें ही आपको ऐड करना है। ओके, तो यहाँ देखिएगा ये आपको सिंगल क्रोशिया वाला पार्ट दिखेगा, इसमें आप डाल लीजिए और सेम इसमें भी एक सिंगल क्रोशिया बना लीजिए। एक दो, दो चेन बनाएंगे, सेम इसी जगह से फिर से एक दो और तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे, फिर से एक चेन। अगेन मैं रख के दिखाती हूँ आपको।
ओके, तो ये देखिए ये वाला पार्ट बन के रेडी हो गया है, बीच वाला हमारा, ठीक है। और अब ये वाली जो हिस्सा तीन चेन वाला हिस्सा है जो इस वाले पैटर्न का है, इस पैटर्न में हमने तीन तीन चेन वाले को ऐड कर लिया है। अब इस पैटर्न वाला जो ये जो तीन चेन वाला पार्ट है इसमें एक चेन बना के इसमें ऐड करेंगे, फिर से एक चेन बनाएंगे, नेक्स्ट वाले में सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। ओके, फिर से एक चेन बनाएंगे, इसका वाला, इसका जो दूसरा वाला तीन चेन का हिस्सा है इसमें डालेंगे और यहाँ पे बना लेंगे सिंगल क्रोशिया, एक चेन नेक्स्ट ब्लॉक में डालेंगे, एक दो तीन, तीन डबल क्रोशिया, एक दो, दो चेन। और अब इसका हमें कॉर्नर ऐड करना है, ये वाला, ठीक है, ये और ऐड हो गया है। अब इसे ऐड करना है, तीन डबल क्रोशिया हमने बना ली है और तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद अब सेम इसे भी हमें ऐड करना है सिंगल क्रोशिया वाले पार्ट में। तो ये देखिए इसका जो सिंगल क्रोशिया वाला पार्ट है जहाँ पे आपने ऐड किया है इसमें डालेंगे और एक सिंगल क्रोशिया इसमें बना लेंगे, दो चेन अगेन इसमें डाल के तीन डबल क्रोशिया, एक दो तीन, एक दो तीन, तीन चेन नेक्स्ट वन में डालेंगे, एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से तीन चेन और जहाँ से स्टार्ट किया है इस वाले में इसे ऐड कर लेंगे और धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से पूरा एल शेप में हमने सेम वैसे ही ऐड किया है जैसे इन दोनों को ऐड किया था सेम, बस करना आपको कुछ नहीं है, यहाँ से स्टार्ट करना है, इसके भी तीन तीन चेन वाले हिस्से में ऐड करना है, फिर कॉर्नर ऐड करना है, फिर इसके तीन तीन चेन वाले पार्ट में ऐड करना है, फिर कॉर्नर ऐड करना है। इसके बाद सेम वैसे ही करना है, डेढ़ कॉर्नर बनाना है, पहले इसमें ऐड करना है तीन चेन वाले पार्ट में, फिर तीन चेन वाले पार्ट में, फिर कॉर्नर पे, फिर तीन चेन वाले पार्ट में, फिर तीन चेन वाले पार्ट में, फिर कॉर्नर पे। और फिर उसके बाद जो बाकी का पैटर्न बचा हुआ है, जैसे इधर का बचा था तो ये मैंने बना के इसे ऐड कर लिया है। सेम ऐसे ही आपको कंटिन्यू करना है और आप देखिएगा जब ये ऐड होता है तो बीच का इसका जो पार्ट है कुछ इस तरीके से फ्लावर का लुक देता है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। तो मैं इसमें टोटल पाँच रो बना के रेडी करूँगी। एक रो के बाद दूसरी रो को कैसे स्टार्ट करना है प्लस एल एल शेप में कैसे बनाना है ये मैंने पूरा ही बता बता दिया है आपको। तो मैं इसे पूरा ऐड कर लेती हूँ, पूरा पार्ट को, फिर आपको आगे बताती हूँ।
तो मैं इसे पूरा ऐड कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। कुछ पार्ट मैं और ऐड कर लेती हूँ, दो से तीन रो, फिर आपको दिखाती हूँ ये कैसा लग रहा है।
इस तरह से मैंने इसमें अभी तीन रोज़ बना के रेडी की हैं। सेम वैसे ही बनाया है। अल्टरनेटिव आपको लगाने हैं इसके फ्लावर के कलर्स, जो भी कलर आप यूज़ कर रहे हैं उन्हें अल्टरनेटिव लगाएं और सेम वैसे ही एक के बाद एक रो को आपको ऐड करते जाना है। तो यहाँ जितना भी बड़ा आपको ऐड करना है इसी तरीके से करते हुए ऐड कर लें। इसका बॉर्डर कैसे बनेगा, मीन्स इसे पूरा table cover का लुक कैसे देना है, इसका काफ़ी बहुत ही खूबसूरत सा बॉर्डर भी मैं आपको बनाना बताऊंगी, जिसमें बीच का पार्ट ये होगा और साइड में बहुत ही खूबसूरत सा बॉर्डर होगा। तो उसके लिए आपको इसका पार्ट टू देखना होगा। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलूंगी आपसे इसी के पार्ट टू में, जिसमें आपको इसका बॉर्डर मिलेगा। तब तक के लिए bye bye, thank you and have a nice day. Video अगर थोड़ा भी पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Okay then, bye bye.